फिर थोड़ा फ्लो हो जाएगा, फिर आप भी आंसर करना है ना। तो ऐसे ही क्वेश्चन है इसमें हमारे पास, ये कह रहे हैं which is greater the angular velocity of hour hand of a watch और angular velocity of earth around its own axis. तो इसके लिए फॉर्मूला हम लगाएंगे एंगुलर स्पीड का। तो एंगुलर स्पीड का फॉर्मूला होता है थीटा बाई टी, होता है कि नहीं होता? चेंज इन एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, पर यूनिट टाइम है ना, Omega is equal to theta by T होता है।
हाँ sir.
अगर हम बात करें इसमें आवर हैंड, ऐसा करते हैं जो एंगुलर स्पीड होती है आवर हैंड की, उसको ओमेगा वन ले लेते हैं, ठीक है। तो आवर हैंड जो एक पूरा राउंड लगा लेगा, अपना पूरा राउंड कंप्लीट कर लेगा, तो कितने डिग्री का कितना एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा? How much will be angular displacement if it complete?
Three sixty.
360 degree, okay, so 2 pi हो गया, ठीक है। And how much time it takes to complete one complete round in hour, if if we take in hour, किसी एक यूनिट, हाँ our hand, Hour hand की बात कर रहा हूँ मैं, आवर हैंड, आवर हैंड जो होता है वो पूरा एक कितना, कितने आवर में पूरा एक राउंड कर लेगा, आवर हैंड की बात कर रहा हूँ।
One hour. One hour. Twenty four twenty four.
हाँ 24 में, 24 में कर लेगा, ठीक है।
Twenty four.
तो यहाँ पर अपन लेते हैं कितना आ जाएगा ये 24 आवर, हम्म सही है, 24 आवर लगेगा या 12, 12 लगेगा ना, है ना।
Oh sorry sorry twelve. हाँ हाँ हाँ।
बस ऐसे ही सोचना है आपको, मैं बस सॉल्व में भी कर दूंगा फटाक से, बट थोड़ा सोचो आप किस तरह से कर रहे हैं। तो अभी ये ऊपर वाला अपन ने जो है 2 पाई रेडियन में लिया है, तो ये रेडियन में हो गया और ये नीचे वाला आवर में हो गया, तो रेडियन डिवाइड बाय आवर लिखा हुआ है मैंने, क्या करा हुआ है, रेडियन डिवाइड बाय आवर, है ना। आगे देखते हैं ओमेगा टू निकालते हैं, अर्थ के लिए निकालते हैं, तो अर्थ का भी एक रेवोल्यूशन वही 360 डिग्री हो जाएगा, तो 360 डिग्री हो गया। पर अर्थ जो पूरा एक रेवोल्यूशन करती है कितने आवर में कर लेती है, कितने आवर में कर लेती है बोलो? पूरा एक 24 आवर में कर लेती है ना, ठीक है।
Twenty four.
तो ये 24 आ जाएगा, तो यहाँ पर भी रेडियन अपने पास जो यूनिट आ जाएगी आ जाएगी रेडियन डिवाइड बाय आवर आ जाएगी, ठीक है। अब ये कह रहे हैं इसका रेशियो क्या होगा, तो रेशियो ले लेते हैं omega one divide by omega two करते हैं, रेशियो आ जाएगा अपने पास। ओमेगा कितना है, ओमेगा वन की वैल्यू रखें टू पाई बाय ट्वेल्व रख देते हैं, ठीक है। और ओमेगा टू जो होगा वो भी टू पाई और यहाँ पर आ जाएगा आपके पास 24, ठीक है। इसको कैंसिल करते हैं, टू पाई से टू पाई, इसको भी कैंसिल कर देते हैं, सो टू बाय वन आ जाएगा, ठीक है।
टू टू.
टू बाय वन आ गया, मतलब ओमेगा वन और ओमेगा टू का जो रेशियो है हमारे पास ये आ गया टू रेशियो वन। और यहाँ से एक बात और दिख रही होगी आपको कि जो ओमेगा वन है, omega one is equal to कितना आ रहा है, ट्वाइस ऑफ ओमेगा टू, ठीक है। ओमेगा वन जो है वो ट्वाइस ऑफ ओमेगा टू है, तो कौन बड़ा है इसमें, omega one is greater than omega two है, ठीक है। तो एंगुलर स्पीड जो ओमेगा फर्स्ट वाली है वॉच की वो ज्यादा होगी एज कंपेयर टू अर्थ, ठीक है।
हाँ सर।
तो ओमेगा वन पहले बात तो आ जाएगा, omega one is greater than omega two, और रेशियो आपको मिल जाएगा टू रेशियो वन। आया समझ में?
ये फॉर्म क्वेश्चन जो है हमारे पास, calculate the angular speed of a flywheel making 420 revolution per minute.
हाँ सर।
तो रेवोल्यूशन पर मिनट दिया हुआ है और मिनट में दिया हुआ है, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, two pi N divide by sixty हो जाएगा, ठीक है। Two pi N divide by sixty, क्योंकि नंबर ऑफ रेवोल्यूशन दिया है, two pi N divide by sixty कर दो, ठीक है। तो ये हो गया अपने पास टू पाई और एन कितना दिया है आपको 420 एंड डिवाइड बाय कर देंगे हम 60। ये कैंसिल करो, टू से इसको कैंसिल कर लेते हैं, टू थ्री ज़ा सिक्स और थ्री से इसको करते हैं, थ्री वन ज़ा थ्री और एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। तो 14 पाई आ जाएगा आपके पास और यूनिट क्या हो जाएगा इसका, रेडियन डिवाइड बाय सेकेंड। तो आई थिंक ठीक है, इसको 14 पाई को भी सॉल्व किया हुआ है इन्होंने, 22 बाई सेवन करके कर लेते हैं। तो 14 into twenty two divide by seven, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो your answer is 44 radian divide by second. Clear है, आगे समझ में, है ना?
हाँ सर।
ओके, तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है कि a body of mass 10 kilogram, तो मास ऑफ अ बॉडी हमें गिवन है and mass of a body is how much, 10 kilogram. Okay, so a body of mass 10 kilogram revolves in a circle of diameter, तो डाया दिया हुआ है आपको, dia is equal to how much, 0.40 metre, ठीक है। तो रेडियस आप निकाल लोगे यहाँ से, रेडियस कितनी हो जाएगी, 0.20 मीटर, ठीक है, 0.20 मीटर हो जाएगा आपके पास। ये आ गया। आगे देखो आप, मेकिंग 1000 रेवोल्यूशन पर मिनट, तो नंबर ऑफ रेवोल्यूशन आपको जो दे रखे हैं वो कितने हैं, 1000 रेवोल्यूशन है, 1000 रेवोल्यूशन पर मिनट, ठीक है। तो नंबर ऑफ रेवोल्यूशन आ गए। Calculate its linear velocity and centripetal acceleration, तो लीनियर वेलोसिटी मतलब आपको v बताना है, v कितना होगा, ठीक है। फिर आपको centripetalacceleration बताना है, centripetalacceleration का फॉर्मूला होता है आपके पास v स्क्वायर बाय आर या फिर omega square r, any formula you can apply. तो ये डिटरमाइन करने के लिए सबसे पहले आपको क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, ओमेगा फाइंड आउट करना पड़ेगा। क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, ओमेगा। और ओमेगा कैसे आएगा, ओमेगा के लिए आपको नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस दे रखे हैं इसने, तो नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस दे रखे हैं तो two pi N divide by sixty लगा देते हैं, है कि नहीं। Two pi N divide by sixty आप अप्लाई कर दो, two pi N divide by sixty, N number of revolution है, इससे तो आपके पास ओमेगा आ जाएगा, ठीक है। और जैसे ही आपके पास ओमेगा आ गया तो v is equal to omega r लगा देना, आर आपको दिया हुआ है, यूनिट्स केयरफुली यूनिट्स का ध्यान रखना। तो v is equal to omega r लगाओगे तो लीनियर वेलोसिटी आ जाएगी, और जैसे ही लीनियर वेलोसिटी आ जाए centripetalacceleration का फॉर्मूला मैंने ऑलरेडी बता दिया आपको, या तो v square by r apply कर देना या फिर omega square by omega square r, इससे आपके पास आ जाएगा centripetalacceleration. आया समझ में? करोगे कैलकुलेट?
हाँ सर।
ठीक है, करो देखो।
आप पुट कर दें इसमें, है ना, तो ये हंड्रेड पाई बाई थ्री आ जाएगा आपके पास। यूनिट्स जरूर मेंशन करें कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो तो, तो रेडियन डिवाइड बाय सेकंड आ जाएगा, ठीक है। ओमेगा आपके पास कितना आ गया, हंड्रेड पाई बाई थ्री है, ये ओमेगा है आपके पास, ठीक है। रेडियस आपके पास है जीरो पॉइंट टू जीरो, ठीक है, जीरो पॉइंट टू जीरो है, इसको डेसिमल यहाँ ले लेते हैं तो ये हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये आ जाएगा twenty divide by three pi, है ना, ये मीटर अपॉन सेकंड में आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी पाई बाई थ्री। और centripetalacceleration दोनों में से जो चाहे वो फॉर्मूला आप अप्लाई कर दो, आपके पास ये आ जाएगा टू थाउजेंड, ये वी स्क्वायर बाय आर लगा दो, ठीक है, टू थाउजेंड, और ये होगा pi square divide by nine,
Two hundred pi by nine आ रहा है।
two hundred.
ओह सॉरी।
R भी तो है ना, आर कितना रखा, जीरो पॉइंट टू जीरो रखा होगा ना आपने। वी स्क्वायर बाय आर अगर अपन लगाए इसमें एक बार, चलो मैं सॉल्व कर देता हूँ इसको पूरा वैल्यू पुट करके, ओमेगा स्क्वायर आर लगा दो या वी स्क्वायर बाय आर, जैसे वी स्क्वायर करें तो वी स्क्वायर करोगे तो आपके पास क्या है, twenty divide by three pi, ये तो वी स्क्वायर हो गया, और आर जो रेडियस है वो है वन अपॉन आर आपके पास है जीरो पॉइंट टू जीरो, तो ये जीरो पॉइंट टू जीरो हो जाएगा यहाँ पे, है ना। तो ये बनेगा आपका ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी, तो यहाँ से आ गया थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, ये पाई स्क्वायर आ गया into then zero point two zero है, डेसिमल हटाते हैं, ये हंड्रेड आ जाएगा, ट्वेंटी से एक ट्वेंटी कैंसिल कर दो आप, ठीक है, तो टू जीरो और टू जीरो यहाँ से मिल जाएगा टू थाउजेंड, ठीक है, and divide by nine and pi square, और एक्सेलरेशन जो है वो मीटर अपॉन सेकंड स्क्वायर में आएगा, सही है, two thousand divide by nine pi square metre upon second square, correct है। हम्म,
हाँ सर।
तो इस क्वेश्चन की बात कर ले हम। Find the magnitude of the centripetalacceleration of a particle on the tip of a fan blade 0.30 meter in diameter. तो डाया आपको दे रखा है 0.30 मीटर, आप भी सॉल्व कर लें फिर मैच कर लेना ना। तो रेडियस आपके पास आ जाएगी 0.15 मीटर, है ना। देन नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस आपको गिवन है और नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस है 1200 रेवोल्यूशन पर मिनट। तो रेवोल्यूशन पर मिनट मतलब आरपीएम में दिया हुआ है, तो ओमेगा आपको निकालना है, तो अगर रेवोल्यूशन पर मिनट है तो फॉर्मूला जो होगा वो क्या होगा, two pi N divide by sixty होगा, ठीक है। तो टू पाई और एन की वैल्यू है आपके पास 1200, ठीक है, और 1200 डिवाइड बाय अपन कर देंगे 60, जीरो कैंसिल कर देते हैं और ये सिक्स टू जा ट्वेल्व कर देते हैं, ट्वेंटी आ जाएगा यहाँ से, ठीक है, और twenty into two, twenty into two कर देते हैं फोर्टी।
तो 40 पाई है ना, 40 पाई रेडियन पर सेकेंड, ये आपके पास आ गया ओमेगा, है ना। आपको चाहिए सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आपको बताया हमने क्या होता है, वी स्क्वायर बाय आर या फिर ओमेगा स्क्वायर और आर होता है, ठीक है। ओमेगा स्क्वायर वाला लगा देते हैं अपन, तो 40 पाई है, 40 पाई का स्क्वायर कर देते हैं, है ना, और आर की वैल्यू कितनी है 0.15, तो 0.15 करते हैं, है ना।
फोर्टी पाई स्क्वायर आ रहा है।
हाँ अभी एक बार देखते हैं ना, तो ये फोर फोर जो सिक्सटीन तो ये आ गया, वन टू यहाँ पर आ गया, ये पाई स्क्वायर इधर आ गया, इंटू जीरो पॉइंट वन फाइव और डिवाइड बाय हंड्रेड, तो हंड्रेड इससे कैंसिल कर लेते हैं, तो फिफ्टीन इंटू सिक्सटीन करा आपने, कितना आ रहा है, fifteen into Two forty, ठीक है, तो टू फोर्टी पाई स्क्वायर और यूनिट हो जाएगी आपके पास मीटर अपॉन सेकेंड स्क्वायर, ठीक है, टू फोर्टी पाई स्क्वायर और मीटर अपॉन सेकेंड स्क्वायर, इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा।
two forty. हाँ सर।
तो ये भी सॉल्व हो गया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अपन। सो ये है क्वेश्चन नंबर 95, है ना। <clears throat> क्वेश्चन 95 में क्या दे रखा है, an insect trapped in a circular groove of radius 12 centimetre. तो रेडियस गिवन है हमें, radius is equal to how much, 12 centimetre, ठीक है। Moves along the groove steadily and completes 7 revolutions in 100 second. तो नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस जो हमें दिए हैं कितने हैं, 7 रेवोल्यूशंस हैं, ठीक है। और 7 रेवोल्यूशन के लिए टाइम हमें गिवन है, time how much is time, 100 second. So कितने रेवोल्यूशन कर रही है वो, 7 रेवोल्यूशंस इन 100 सेकंड। तो number of revolutions per unit, number of revolution कितने होंगे पर सेकंड में अगर अपन निकालें, नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस पर सेकंड में निकालें तो कितने हो जाएँगे, number of, number of revolution, ठीक है, पर सेकंड, पर सेकंड। तो number of revolution पर सेकंड, और ये वाले जो नंबर ऑफ रेवोल्यूशन है एक्चुअली इसको क्या, आ, इसको चलो एन से ही लिखा के रखते हैं, स्मॉल एन हो गया अपना, है ना। Number of revolution पर सेकंड कितने जाएँगे, 7 and divide by 100, ठीक है।
Seven by hundred.
ये हो गया आपके पास रेवोल्यूशन पर सेकंड, यहाँ तक बात हो गई। फिर क्या करें, फर्स्ट पॉइंट ये बात करें, फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, what is the angular speed and the linear speed. तो एंगुलर स्पीड निकालते हैं ओमेगा, तो ओमेगा का तो सीधा फॉर्मूला अपने पास है टू पाई एन, ठीक है। इसमें डिवाइड बाय 16 नहीं करना है, क्यों नहीं करना है, क्योंकि ये रेवोल्यूशन पर सेकंड गिवन है आपको, ठीक है। कैसा गिवन है, रेवोल्यूशन पर सेकंड, तो 2 पाई करना और एन की वैल्यू आपके पास है 7 डिवाइड बाय 100, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास ओमेगा आ जाएगा, है ना। तो इसको आप सॉल्व करना, देखो कितना आ रहा है, 2 इंटू इसको करते हैं 22 डिवाइड बाय 7, ठीक है, इंटू 7 डिवाइड बाय 100, तो ये 7 से 7 कैंसिल हो रहा है, है ना, and it comes out to be zero point zero point four four,
Seven by twenty five.
जीरो पॉइंट फोर फोर हो जाएगा ना, रेडियन डिवाइड बाय सेकेंड, है ना।
हाँ हाँ यस सर।
तो ये आपके पास आ गया ओमेगा। तो फर्स्ट पॉइंट तो अपना सॉल्व हुआ। फर्स्ट पॉइंट के बाद सेकंड पॉइंट देखते हैं इसमें। अच्छा, लीनियर स्पीड भी पूछा हुआ है आपसे इसमें, तो लीनियर स्पीड के लिए आप क्या करोगे, v is equal to omega r लगाओगे, है ना। ओमेगा आपके पास 0.44 है और रेडियस कितनी है, रेडियस आपके पास है 12 सेंटीमीटर है, यानी सेंटीमीटर मतलब क्या हो गया, ten is to power minus two metre हो जाएगा, ठीक है। ये डबल जीरो आप रिमूव कर लो, यहाँ पर ये 100 हो गया। तो इसको मल्टीप्लाई करो, देखो 44 इंटू ट्वेल्व करोगे आप कितना आ जाएगा, 0.44 इंटू ट्वेल्व करना है अपने को, है ना। तो इतना इसको सॉल्व करके देखो, सॉल्व करके मैच करो, ये आ रहा है, मल्टीप्लाई करें एक बार, 44 इंटू ट्वेल्व 528 है ना। तो 528 divide by 100 and into ten power minus two. तो इसको हम क्या कर सकते हैं, 5.28 कर दूं मैं, 5.28 और टेन इस पावर माइनस टू है तो इसको सेंटीमीटर डिवाइड बाय सेकंड कर देते हैं। बोलो यूनिट समझ में आई, यूनिट जो पुट करी है क्लियर है, हम्म, है ना, ठीक है।
हाँ।
सेकंड पार्ट देखो इसका, सेकंड है is the acceleration vector a constant vector, what is the magnitude. ये कह रहे हैं जो एक्सेलरेशन वेक्टर होगा वो कांस्टेंट होगा क्या और उसकी डायरेक्शन क्या होगी। तो एक्सेलरेशन वेक्टर एक्सेलरेशन कैसा एक्ट करेगा, टुवर्ड्स द सेंटर। देखो आप एक चीज नोटिस करना है, an insect trapped in a circular groove of radius 12 centimetre moving along a groove steadily. कैसे मूव कर रहा है वो, स्टेडीली मूव कर रहा है। तो स्टेडी मूव कर रहा है तो मतलब कि उसके पास उसका जो मोशन होगा कैसा होगा, uniform circular motion होगा या non uniform circular motion होगा, बताओ। uniform circular motion होगा या non uniform circular motion होगा?
नहीं अ, मतलब यूनिफॉर्म।
यूनिफॉर्म circular motion होगा।
हाँ।
और uniform circular motion होता है तो एक्सेलरेशन कैसा एक्ट करती है, along the radius towards the centre of a circular path, उसके तरफ एक्ट करेगी। और तो इस तरह से जो एक्सेलरेशन होगा वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा, है ना। एक्सेलरेशन वेक्टर जो होगा वो कांस्टेंट होगा, वो towards the centre of a circular path होगा। और जो उसका मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड कैसे निकालोगे आप, <clears throat> मैग्नीट्यूड आप निकाल सकते हैं v square divide by r, या फिर क्या कर दें आप ओमेगा स्क्वायर आर कर दें, ठीक है। तो आपके पास ओमेगा स्क्वायर भी है, ओमेगा स्क्वायर कितना है, 0.44 है, तो 0.44 का स्क्वायर कर देते हैं। और रेडियस कितनी है, रेडियस है आपका 12, तो 12 into ten to power minus two कर देंगे। तो इस तरह से आप इसको सॉल्व करो, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन को ओमेगा स्क्वायर आर ला के, ये होगा आपके पास 2.32, 2.32 centimetre divide by second square, ठीक है। सेंटीमीटर में ही दे रखे हैं आंसर, तो अच्छा है, ठीक है। तो थर्ड पॉइंट देखो, इसमें थर्ड पॉइंट क्या है, what is its linear displacement. Linear displacement कितनी होगी उसको, ठीक है। लीनियर डिस्प्लेसमेंट बताना है कितना होगा, क्या लगता है आपको लीनियर डिस्प्लेसमेंट कितना होगा?
हम्म
सर
सेवन रेवोल्यूशन कर रहा है ना वो, तो सेवन रेवोल्यूशन कर रहा है इसमें, सेवन रेवोल्यूशन कर रहा है इस तरह से, इस तरह से सेवन रेवोल्यूशन कर रहा है, है ना।
हाँ।
तो जैसे जहाँ सेवन रेवोल्यूशन जहाँ से स्टार्ट कर रहा है वहीं पर ही वापस आ रहा है, तो कितना हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट, जीरो हो जाएगा ना।
हम्म। जीरो।
हाँ, तो डिस्प्लेसमेंट कितना हो जाएगा इसमें, डिस्प्लेसमेंट जो होगा, डिस्प्लेसमेंट इक्वल टू जीरो, ठीक है। और जो सेकंड वाला पॉइंट है, सेकंड वाले पॉइंट में आपसे क्या था, is the acceleration vector a constant vector. Acceleration vector जो होगा वो क्या कांस्टेंट वेक्टर होगा क्या, ठीक है। तो आप ध्यान रखो कि जैसे पोजीशन जो चेंज करेगा ना वो, ये तो ठीक है कि एक्सेलरेशन जो है ऑलवेज टुवर्ड्स द सेंटर लग रहा है, ऑलवेज कैसा लग रहा है, टुवर्ड्स द सेंटर लग रहा है। पर जैसे मान लो इंसेक्ट पहले यहाँ थी, पी पर थी, उसके बाद मान लो क्यू पे आ गई, फिर आर पे आ गई, फिर एस पे आ गई। तो देखो डायरेक्शन जो है आप देखें, अगर हम डायरेक्शन इस तरह से बना दें, अगर ये डायरेक्शन कर दे कि भाई ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, इधर नॉर्थ कर देते हैं, इसको साउथ कर देते हैं, तो आप देखो डायरेक्शन टूवर्ड्स हमेशा कहाँ एक्ट कर रही है, टूवर्ड्स द सेंटर एक्ट कर रही है, कि एक्ट कर रही है नहीं कर रही है, तो डायरेक्शन चेंज हो रही है कि नहीं हो रही इसकी। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन तो कितनी होगी, 2.32 सेंटीमीटर अपॉन सेकंड स्क्वायर होगी, ये इसका मैग्नीट्यूड हो गया। पर ये बात कर रहे हैं वेक्टर की, तो आप ये देखो डायरेक्शन चेंज हो रही है नहीं हो रही है एक्सेलरेशन की। अगर इसमें अपन ये अपने सिस्टम लेके चले ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ वाला, तो डायरेक्शन चेंज हो रही है नहीं हो रही, हो रही है ना, नहीं हो रही, ठीक है।
हाँ।
तो आप यहाँ आंसर क्या करेंगे इसका, आप जो आंसर एक स्टेटमेंट लिखेंगे कि जब भी ये इंसेक्ट मूव करेगी, as the insect moves the direction of the acceleration vector changes, so acceleration vector is not a constant vector, ठीक है। जैसे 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 मैंने बना के बता भी दिया हुआ है, जैसे जैसे इंसेक्ट मूव करेगी वैसे वैसे एक्सेलरेशन के डायरेक्शन भी चेंज होगी और डायरेक्शन चेंज होगी, इसलिए ये क्या होगा, it is not a constant vector. तो हम यहाँ कर देते हैं सेकंड वाले का कि acceleration vector is not a is not a constant vector, ठीक है, is not a constant vector. आया समझ में? ठीक है, डायग्राम मैंने यहाँ बना दिया है सपोर्ट में, इस तरह से आप आंसर कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन हमारे पास है ये, the radius of the earth's orbit around the sun is 1.5 into ten to power 11 meter. तो रेडियस हमें गिवन है यहाँ पर, and the radius is 1.5 into ten to power 11 meter, ठीक है, ये रेडियस गिवन है। ये कह रहे हैं calculate the angular and linear velocity. तो एंगुलर वेलोसिटी की अगर अपन बात करें यहाँ पे, तो एंगुलर वेलोसिटी का फॉर्मूला हम लगा सकते हैं थीटा बाय टी, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे एक रेवोल्यूशन जब सन का पूरा हो जाता है तो एंगल कितना कवर कर लेती है अर्थ, टू पाई, यानी कि 360 डिग्री। और जो टाइम होगा उसमें टाइम कितना हो जाएगा, अब पूरा एक रेवोल्यूशन जो होता है तो उसको टाइम पीरियड बोलते हैं, ठीक है। तो ये टाइम पीरियड जो है ये है three three hundred sixty four days.
कितना है? 364 डेज है। तो यहाँ से हम ओमेगा निकालते हैं तो ओमेगा इज इक्वल टू हो जाएगा अपने पास two pi divide by capital T, है ना। अब ये टू पाई तो ठीक है, ये तो टू और पाई की वैल्यू अपन twenty two divide by seven कर लेते हैं, ठीक है, और इन टू। अब ये जो 300, जो टाइम, अच्छा अभी हो जाएगा, ठीक है ना, नेटवर्क इश्यू होगा, ठीक है।
सर आपका वॉइस क्रैक हो रहा है।
अब 364 डेज है तो देखो कैसे करोगे, 364 डेज है, वन डे में 24 आवर है, वन आवर में, वन आवर में 60 मिनट है और वन मिनट में 60 सेकेंड है। समझ में आ रहा है आपको? इस तरह से आपको कन्वर्ट करना है इसको, फिर आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो ओमेगा फाइंड आउट होगा। आया समझ में? ये बात समझ में आई नहीं आई लास्ट वाली? ठीक है, तो मैं कैलकुलेशन आप करके देख लें इसकी, है ना।
हाँ हाँ सर।
मैं डायरेक्ट आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे ये होगा 1.99 इंटू 1.99 इंटू टेन टू पावर माइनस सेवन, ठीक है, और ये हो जाएगा रेडियन डिवाइड बाय सेकेंड। तो यही बस समझने वाला पॉइंट था इसमें, आई थिंक ये आ गया होगा आपको। और एक बार ओमेगा आ गया आपके पास, यानी कि इसकी एंगुलर वेलोसिटी
सर वो थ्री सिक्सटी फाइव होगा ना?
365, हाँ 365 डेज हो जाएगा, 365 लेंगे अपन, 365, ठीक है। Three, you can put 365 or you can calculate by 364 also, you can get, get the answers. Okay, so this answer is how much, 1.99 into 10 to power minus 7 radian divided by second. और वेलोसिटी जब अपन फाइंड आउट करेंगे लीनियर वेलोसिटी, तो फॉर्मूला आपको पता है ओमेगा इंटू आर होता है, है ना। ओमेगा आपने ऑलरेडी जो है एमकेएस सिस्टम में निकाला है, तो 1.99 into ten to power minus seven, और रेडियस भी हमको मीटर में ही गिवन है यहाँ पे, तो 1.5 इंटू टेन टू पावर इलेवन, ठीक है। तो यहाँ से हम वेलोसिटी फाइंड आउट करेंगे, इसको कैलकुलेट करना आप तो आएगा 2.99 इंटू, जब मैं नोट्स आपके साथ शेयर करूँ तो इनके कैलकुलेशंस एक बार करना आप, है ना, कहीं दिक्कत हो तो बताना। तो ये आ जाएगा, आ, 2.99 into ten to power four metre divide by second, है ना। ये भी पॉइंट डन हो जाएगा हमारा। Through how much angle does the earth revolve in 2 days. अब ये थोड़ा सा बात आई कि भाई 2 डेज में कितने एंगल से रिवॉल्व होगा वो 2 डेज में, ठीक है। तो देखो आपने 365 डेज था जो three hun-, uh, 365 days, 365 days में कितने एंगल से रिवॉल्व हो रही है अर्थ? 2 पाई एंगल से रिवॉल्व हो रही है, है कि नहीं? तो वन डे में कितना रिवॉल्व हो जाएगी?
हाँ सर।
वन डे में कितने एंगल से रिवॉल्व हो जाएगी? तो वन डे में हो जाएगी 2 pi divide by three, three hundred, हाँ सिक्स।
Three sixty into three three sixty five.
और हमसे बात कर रहे हैं 2 डेज की, तो ये कह रहे हैं 2 डेज में कितना एंगल कवर हो जाएगा, तो 2 डेज में कितना जाएगा, 2 pi divide by 365 and into 2 कर देना आप, ठीक है। तो करो इसको डिवाइड करेंगे, 2 pi divide by 365 into 2, ये आएगा 0.0।
Zero point zero three double four radian. आया नहीं आया? क्लियर हुई बात किस तरह से सॉल्व करना है? ठीक है, सारे पॉइंट्स आ गए जो भी पॉइंट्स थे इसमें, क्लियर है?
हाँ सर।
ओके। ये कह रहे हैं कि आप पार्टिकल मूव्स वन आ रहा है, very good.
सर एक्सेलरेशन वन है।
A particle moves in a circle of radius four centimetre, तो यहाँ पर रेडियस अपन को गिवन है फोर सेंटीमीटर, ठीक है। Clockwise at constant, clockwise rotate हो रहा है, ये डायरेक्शन है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन रोटेट हो रहा है इस तरीके से, ठीक है। At constant speed two centimetre upon second, तो आप यूनिट से देख लेना कि जो स्पीड दे रखी है वो लीनियर दे रखी है या एंगुलर है, तो सेंटीमीटर अपॉन सेकंड है तो लीनियर दे रखा है, तो ये two centimetre divide by second आ जाएगा। तो इससे पहले तो आप एक्सेलरेशन निकाल लेना, तो एक्सेलरेशन आपका वी स्क्वायर बाय आर हो जाएगा, वी स्क्वायर मतलब फोर फोर, वी स्क्वायर मतलब टू टू ज़ा फोर, ठीक है, और आर भी फोर ही है आपका, फोर से फोर कैंसिल करना, तो ये हो जाएगा one centimetre divide by second. तो यहाँ तक की बात तो हुई, ठीक है। अब ये डायरेक्शन प्लस लेनी है आपको, ये वाई दे रखी है, साइन कन्वेंशन दे रखा है आपको, है ना। अब देखो इसका अगर मैं एक डायग्राम आपको बनाता हूँ या एक्सिस पे डायग्राम बनाता हूँ इस तरह से, ये एक्सिस दे रखे हैं हमने, ठीक है, और इस एक्सिस में ये जो डायरेक्शन है, this direction is plus x, ये माइनस एक्स है, this is plus y and this is minus y, ठीक है। तो कभी भी जब वेक्टर डायग्राम बनाते तो ओरिजिन से स्टार्ट करते हैं। तो अब ये एक्सेलरेशन है ए, दिख रहा है आपको, ये ए एक्सेलरेशन है। तो ये एक्सेलरेशन वेक्टर अगर मैं बनाऊंगा, इस एक्सेलरेशन वेक्टर को मैं बनाऊंगा, तो एक्सेलरेशन वेक्टर आपको ओरिजिन से स्टार्ट करना है और उसी डायरेक्शन में बनाना है जो ये डायरेक्शन शो कर रखी है, ठीक है। ये एक्सेलरेशन वेक्टर आपने बनाया, आया समझ में, ठीक है। और ये एक्सेलरेशन वेक्टर हो गया आपका, जिसे ए वेक्टर से बात करूं मैं, ये ए वेक्टर हो गया, ये एक्सेलरेशन वेक्टर हो गया, है ना। अब ये हॉरिजॉन्टल से यहाँ कितना एंगल बना रहा था, 45 डिग्री, तो यहाँ पर भी हॉरिजॉन्टल से जो एंगल बनेगा वो कितना होगा, 45 डिग्री होगा। आ रही है बात समझ में, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक, बोलो यस नो।
हाँ सर।
अब क्या करना है आपको, इसके कंपोनेंट निकालने हैं, कंपोनेंट निकालने हैं along x axis and along y axis. इसके कंपोनेंट निकालने हैं आपको along x axis and along y axis. तो अलोंग एक्स एक्सिस जो कंपोनेंट होगा उसको ए एक्स बोल देते हैं, अलोंग वाई एक्सिस जो कंपोनेंट होगा उसको ए वाई बोल देते हैं, ठीक है। ये ओरिजिन हो गया ओ, इसको हम ए कर देते हैं, ठीक है, और इसको बी कर देते हैं, है ना। तो देखो ए एक्स वेक्टर जो होगा आपका, अगर ए एक्स वेक्टर की बात करूं मैं तो ए एक्स वेक्टर तो कितना हो जाएगा, ओ बी वेक्टर हो जाएगा। और ए वाई की बात करें तो ए वाई वेक्टर की अगर मैं बात करूं तो ए वाई वेक्टर क्या हो जाएगा, ओ ए वेक्टर हो जाएगा। अगर सिर्फ इनके कंपोनेंट की बात करें, मैग्नीट्यूड की बात करें, तो ए एक्स is equal to कितना जाएगा, ए, ठीक है, बताओ, ये तो बहुत अच्छे से सिखाया मैंने आपको। ए एक्स is equal to क्या आ जाएगा, माइनस का आएगा ना, माइनस का ए और cos forty फाइव हाँ कॉस फोर्टी फाइव डिग्री आ जाएगा।
Minus A थीटा।
तो ए कितना आपका वन है तो माइनस वन और कॉस फोर्टी फाइव कितना रूट टू है है ना? तो रूट टू है तो ये रूट टू कर देते हैं अपन। आया समझ में यहाँ तक? ठीक है, ऐसे ही ए वाई फाइंड आउट करें तो ए वाई भी आ जाएगा माइनस के ए और ये आ जाएगा साइन फोर्टी फाइव डिग्री, है ना?
हाँ सर।
तो ये बनेगा आपके पास minus one divide by root two. ये भी आया समझ में। अब देखो रिजल्टेंट जो वेक्टर आएगा अपना, अगर रिजल्टेंट वेक्टर निकालें, ठीक है, तो वो क्या आ जाएगा, A vector is equal to, अगर ए वेक्टर की बात करें अपन तो A vector is equal to कितना जाएगा, A X vector plus A Y vector, ठीक है, A X vector plus A Y vector आ जाएगा इस तरीके से। अब ए एक्स वेक्टर और ए वाई वेक्टर की वैल्यू रखो आप, क्या है, ए एक्स वेक्टर और ए वाई वेक्टर की अपन को वैल्यू रखनी है, ठीक है। तो ए एक्स वेक्टर क्या होगा, तो ए एक्स वेक्टर जो होगा ना वो क्या होगा, magnitude of A X vector और इसकी डायरेक्शन ये ए एक्स कैप आ जाएगी। ऐसे ए वाई वेक्टर क्या हो जाएगा, magnitude of A Y vector, ठीक है, और इसकी डायरेक्शन आ जाएगी ए वाई कैप। तो आप देखो ए एक्स वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड कितना है, मैग्नीट्यूड देखिए आप माइनस ये कितना लिखने अपन वन बाय रूट टू कर दें, ये वन बाय रूट टू कर दिया मैंने, समझ रहे हो, और माइनस में जा रहा है तो ये माइनस का आई कैप आ जाएगा, यहाँ पे माइनस का आई कैप आ जाएगा, और प्लस ये वन अपॉन रूट टू है और ये कितना आ जाएगा, माइनस का जे कैप आ जाएगा, है ना। तो अब minus one by root two अगर मैं बाहर ले लूं तो अंदर क्या बचेगा आपके पास, I cap plus J cap, ये आपका हो जाएगा फाइनल। अब यहाँ पर जो अपना आई कैप,
सर बट अगर हमने माइनस हाफ रूट टू लिख माइनस वन बाय रूट टू लिखा plus one minus one by root two I cap plus minus one by root two J cap तो फिर भी तो यही है ना।
हाँ यही है तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। बट इसमें एक नोटिस थोड़ा आप करना कि यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है कि if x cap, if x cap and y cap are unit acceleration vectors along x axis and y axis, तो इन्होंने जो यूनिट वेक्टर्स दे रखे हैं हमको वो क्या दे रखे हैं, एक्स कैप वाई कैप दे रखे हैं।
हाँ।
तो अगर इसमें आपको आंसर लिखना हो तो minus one by root two I cap की जगह आप एक्स कैप लिख देना और जे कैप की जगह वाई कैप लिख देना, तो minus one upon root two X cap plus Y cap ये आंसर आ जाएगा। आया समझ में? बोलो। हम्म,
हाँ सर सर।
देखो ये what is the angular velocity of a second hand, तो सबसे पहले तो angular velocity of second hand ही निकाल लेते हैं हम। तो आप थीटा डिवाइड बाय टी लगाते हैं अपन फॉर्मूला, ये बेसिक फॉर्मूला है अपना, ठीक है। तो सेकंड हैंड के लिए ले लेते हैं अपन, फर्स्ट केस ले लेते हैं कि angular velocity of a second hand है ना, angular velocity, angular velocity of a second hand, second hand, ठीक है, angular velocity of a second hand. तो उसके लिए अपन इसको ओमेगा वन ले लेते हैं, इसे तो ओमेगा वन कर दिया। अब एंगल पूरा एक रेवोल्यूशन में टू पाई ले लेते हैं अपन। अब एक सेकंड हैंड जब एक पूरा रेवोल्यूशन ले लेता है सेकंड हैंड, तो कितना टाइम लगाता है उसमें, सेकंड में कितना टाइम लगता है? सिक्सटी सेकंड में एक पूरा रेवोल्यूशन लगा लेता है ना, नहीं बोलो, सिक्सटी सेकंड में लगा लेता है ना।
हाँ।
तो ये यूनिट किसमें आ रही है आपके पास, रेडियन डिवाइड बाय सेकंड में ना। टू से इसको कैंसिल करो, ठीक है, तो आपका आंसर यहाँ से क्या आ जाएगा, पाई बाय थर्टी और रेडियन डिवाइड बाय सेकंड। इस तरह से आपको करना है ना।
और मैंने वन आवर को सेकंड्स में कन्वर्ट किया।
नहीं पर सेकंड का लिया है ना आपने, तो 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 फिर टाइम आपको सेकंड वाले से ही लेना पड़ेगा ना।
हाँ हाँ हाँ।
अब ये कहने हैं सेकंड हैंड हो गया, अब मिनट हैंड की बात कर रहे हैं, तो मिनट हैंड क्या होगा, angular velocity of, angular velocity of a minute hand, ठीक है, angular velocity of a minute hand. अब मिनट हैंड के लिए करें अपन तो उसको ओमेगा टू कर लेते हैं अपन, तो ओमेगा टू वही एक रेवोल्यूशन में एंगल तो टू पाई होगा, पर जो मिनट का हैंड है, जो मिनट का हैंड एक चक्कर लगाएगा तो कितना टाइम लेगा वो, मिनट का हैंड जब एक पूरा चक्कर लगाता है कितना लेगा, सिक्सटी मिनट, नहीं सिक्सटी मिनट लेगा ना, और सिक्सटी मिनट को आप सेकंड में बदलोगे तो सिक्सटी इंटू सेकंड करोगे तो ये भी आपको यूनिट्स तो सेम लानी पड़ेंगी, तो रेडियन अपॉन सेकंड हो जाएगा, टू से इसको कैंसिल करना तो ये थर्टी हो जाएगा, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा पाई, ठीक है, पाई डिवाइड बाय सिक्स थ्री जा ये एटीन हो जाएगा, एटीन और ये डबल जीरो एटीन हंड्रेड, और ये हो गया रेडियन डिवाइड बाय सेकंड।
हाँ हाँ।
मान लो इन सम केसेस रेशियो भी पूछ लेते हैं आपसे, तो ओमेगा वन डिवाइड बाय क्या करते हैं, ओमेगा टू कर लेते हैं, तो ओमेगा वन हमारे पास कितना है, पाई बाय थर्टी है, ठीक है, और ओमेगा टू आपने निकाला पाई डिवाइड बाय एटीन हंड्रेड, ठीक है, तो पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, इस जीरो से जीरो हटाते हैं, थ्री से थ्री सिक्स या एटीन करते हैं सिक्सटी हो जाएगा, तो ये रेशियो कितना आ रहा है आपके पास, सिक्सटी आ रहा है, ठीक है, आया समझ में, क्लियर है? तो ये क्वेश्चन बन रहा है हमारे पास, अब बॉडी ऑफ मास 0.4 किलोग्राम, तो मास आपको दिया हुआ है 0.4 किलोग्राम, ठीक है, is whirled in a horizontal circle of radius 2 metre, तो रेडियस आपको दिया हुआ है 2 मीटर, है ना, with a constant speed of 10 metre per second, तो 10 मीटर पर सेकेंड मतलब आपको v दिया हुआ है, ठीक है, तो v is equal to आपके पास है 10 मीटर पर सेकेंड, यानी कि लीनियर वेलोसिटी गिवन है, तो ये 10 मीटर पर सेकेंड हो गया, है ना। कैलकुलेट फर्स्ट आपको बताना है एंगुलर स्पीड बताना है, तो एंगुलर स्पीड के लिए क्या करें अपने पास, एंगुलर स्पीड निकालना तो v is equal to omega r formula है हमारे पास, है ना, तो एंगुलर स्पीड इससे निकाली जा सकती है कि omega is equal to v by r कर दे, और v कितना है यहाँ पर 10 है, ठीक है, और r देखो r कितना है 2, तो टू फाइव जा टेन कर दो तो ओमेगा आपके पास आ गया five radian per second. Clear है? फॉर्मूले आपको देखो, फॉर्मूलेज काफी हैं आपके पास, आपको देखना पड़ेगा कि कौन कौन सी वैल्यूज हमें गिवन है, कौन सा हमें अप्लाई करना है फॉर्मूला, ठीक है। तो ये फर्स्ट तो हो गया एंगुलर स्पीड आ गया। दूसरा कह रहे हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ रेवोल्यूशन। तो फ्रीक्वेंसी ऑफ रेवोल्यूशन देखो omega is equal to two pi N होता है, होता है नहीं होता है ना। और यहाँ पर एन क्या है, एन इस केस में जो फॉर्मूला है एन है वो क्या है, number of revolution, number of revolution per second.
हाँ।
क्या है ये, number of revolution per second है, पर सेकंड में नंबर ऑफ रेवोल्यूशन है, ठीक है। तो एन इज इक्वल टू अपन क्या करें, omega divide by two pi कर देते हैं। अब ओमेगा तो आपके पास फाइव है, तो फाइव डिवाइड बाई क्या करो, टू पाई कर दो, और इसको सॉल्व कर लो तो फाइव ये आ जाएगा टू इंटू ट्वेंटी टू, और ऊपर कर लेते हैं सेवन, है ना। तो इसको जो आप सॉल्व करेंगे तो नंबर ऑफ रेवोल्यूशन आ जाएंगे आपके पास, है ना। ये आएगा zero point seven nine five, zero point seven nine five hertz. अगर राउंडिंग करोगे तो, जैसे राउंडिंग करें अपन इसकी तो ये जीरो पॉइंट एट हर्ट्ज आ जाएगा, जीरो पॉइंट एट हर्ट्ज हो जाएगा, ठीक है। ये सेकंड क्वेश्चन हो गया। सेकंड के बाद अपन बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्या है, थर्ड है time period. Second done time period. Time period का फॉर्मूला देखो, टाइम पीरियड भी निकल सकता है। टाइम पीरियड को क्या करोगे, omega is equal to two pi N होता है और N is equal to one by T होता है। तो टी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारे पास, टू पाई बाई ओमेगा आ जाएगा, है क्या नहीं, है ना। तो ये टू पाई बाई ओमेगा तो देखो, टू पाई बाई ओमेगा तो वन बाई एन हो गया ना, टू पाई बाई ओमेगा तो क्या हो गया, वन बाई एन हो गया, है क्या नहीं, वन बाई एन हो गया ये तो।
हाँ।
और वैसे भी हम जानते हैं कि जो फ्रीक्वेंसी और इनका रिलेशन है वन उल्टा होता है, वन बाई टी होता है। तो टी इज इक्वल टू क्या करो, one divide by zero point eight कर दो यहाँ से। तो one divide by zero point eight करोगे तो वन पॉइंट टू फाइव सेकेंड आपको यहाँ से आंसर मिलेगा, वन पॉइंट टू फाइव सेकेंड, ठीक है, वन पॉइंट टू फाइव सेकेंड मिल जाएगा। आगे फोर्थ देखते हैं, फोर्थ है अपने पास, फोर्थ पार्ट क्या है इसका, centripetalacceleration. तो centripetalacceleration का फॉर्मूला अपने पास है v square divide by R, ठीक है। तो centripetalacceleration निकालता है, वी स्क्वायर मतलब टेन का स्क्वायर कर दें तो टेन इंटू टेन हो जाएगा, ठीक है। आर देखें रेडियस कितना है, टू है, तो यहाँ टू कर दे, टू फाइव ज़ा टेन हो जाएगा। So it will be equal to fifty metre divide by second square, ये आंसर हो जाएगा। तो इसके सारे आंसर बन रहे हैं अपने, है ना। कैलकुलेशन भी ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। आया समझ में नहीं आया, बस फॉर्मूले कैसे लगाना है ये आपको लर्न करना है, किस तरह से फॉर्मूले अप्लाई होंगे, ठीक है। आया समझ में?
हाँ।
तो ये कह रहे हैं assuming that the moon completes one revolution in a circular orbit around the earth in 27 point, तो आपको क्या गिवन है ये 27.3 डेज क्या हो जाएगा, टाइम पीरियड हो जाएगा ना, बोलो।
हाँ सर।
तो ये आपका पर किसमें है, डेज में है ये 27.3 days. Calculate the acceleration of the moon towards the earth. तो टुवर्ड्स द अर्थ जो एक्सेलरेशन लगेगी वो कौन सी होगी, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन ही होगी। तो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होगा, वी स्क्वायर बाय आर, या फिर हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर आर हो जाएगा, ठीक है। अब ओमेगा, अब देखो आपको टाइम पीरियड दिया हुआ है तो इसलिए ओमेगा क्या होता है, ओमेगा इज इक्वल टू क्या होगा, two pi by capital T. जिस फॉर्मूले में दिक्कत हो बता देना। तो ये स्क्वायर आ जाएगा और ये आर आ जाएगा आपके पास, ठीक है। अब टू पाई जो है तो टू इंटू हो जाएगा आपके पास थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है। और यहाँ पर टाइम पीरियड आप रखोगे तो टाइम पीरियड क्या होगा 27.3 पर ध्यान रखना है डेज में, तो डेज को आपको चेंज करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। तो डेज है तो 24 आवर्स हो जाएँगे, वन आवर में आपके पास 60 मिनट हो जाएगा और ये हो जाएगा 60 सेकंड। तो इस तरह से आपके पास वैल्यू आएगी, इसका स्क्वायर कर देंगे। और रेडियस आपको दिया हुआ है, ये रेडियस कितना है 3.85 है ना, इंटू टेन टू पावर फाइव। अब रेडियस भी जो है वो किलोमीटर में है, रेडियस भी क्या है किलोमीटर में, तो टेन टू पावर थ्री से मल्टीप्लाई करना है आपको, है ना। इसको कंप्लीट जब आप सॉल्व करेंगे तो मैं आंसर बताता हूँ आपको। आंसर जो बनेगा वो है 2.73, जो कि है ही अपने पास 2.73 into ten to power minus three metre divide by second square. Clear है बात? हाँ, किस तरह से फॉर्मूला अप्लाई करना है, ठीक है।
हाँ सर।
कैलकुलेशन बेटा टाइम निकाल के एक बार कैलकुलेशन भी देखना आप। फिफ्थ क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, ये फिफ्थ क्वेश्चन है हमारे पास। तो फिफ्थ क्वेश्चन में कह रहे हैं कि एक बार हम्म, फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं अपन। फिफ्थ में कह रहे हैं कि the angular velocity of a particle moving along a circle of radius 50 centimetre. तो रेडियस दिया हुआ है आपको सर्कल का, सबसे पहले तो यही लिस्ट कर लेते हैं अपन डेटा। 50 centimetre is increased in 5 minute from 100 revolution per minute to 400 revolution per minute. आपको यहाँ पर रेवोल्यूशन पर मिनट दिया हुआ है और टाइम भी गिवन है, टाइम के आपके पास है 5 मिनट, ठीक है। टाइम कितना है 5 मिनट है। और ये आपके पास ये क्या दिया 100 रेवोल्यूशन पर मिनट। तो 100 रेवोल्यूशन पर मिनट की बात करते हो, 100 रेवोल्यूशन पर मिनट में ऐसे कर लेता हूँ कि पहले जो उसकी एंगुलर वेलोसिटी थी, एंगुलर वेलोसिटी कितनी थी उसकी, इनिशियल कितनी थी 100 रेवोल्यूशन पर मिनट थी, इनिशियल तो हो गई 100 रेवोल्यूशन पर मिनट, ठीक है। और उसके बाद जो है इंक्रीज होके कितना हो गया वो 400 रेवोल्यूशन पर मिनट हो गया। कितना हो गया 400 रेवोल्यूशन पर मिनट। समझ में आ रहा है नाउ ये कह रहे हैं एंगुलर एक्सेलरेशन बताओ। फर्स्ट ये बात कर रहे हैं एंगुलर एक्सेलरेशन। तो एंगुलर एक्सेलरेशन क्या होगा, चेंज इन एंगुलर वेलोसिटी, ठीक है, change in angular velocity with respect to time T two minus T one, है कि नहीं? ये एंगुलर एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हो गया। तो अल्फा इज इक्वल टू आप रखें ओमेगा कितना आपका, देखो यहाँ पर 400, तो 400 माइनस ये 100 कर देंगे हम यहाँ पर। और ये देखो यूनिट और चेक कर लो मिनट में और टाइम भी मिनट में है, तो ये भी कोई दिक्कत नहीं है, फाइव माइनस जीरो हो जाएगा। तो 400 माइनस हंड्रेड करेंगे आप 300 आ जाएगा। 300 डिवाइड बाय 5 कर देना, फाइव सिक्स या, फाइव सिक्स या थर्टी कर देना, तो it comes out to be six revolution, है ना, यूनिट पर ध्यान देना, six revolution पर मिनट स्क्वायर, ठीक है। ये अल्फा है आपके पास, है ना। पर आपने देखा यहाँ तो अल्फा आपको रेडियन पर सेकंड स्क्वायर में दिया हुआ है। अल्फा किसमें दिया हुआ है? रेडियन पर सेकंड स्क्वायर में। तो रेडियन पर सेकंड स्क्वायर में कैसे निकालोगे आप? तो रेडियन पर सेकंड स्क्वायर में निकालने के लिए आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर मैं रेडियन पर सेकंड स्क्वायर की स्टेप भी बता देता हूँ आपको। आपको जो ओमेगा वन निकालना है तो ओमेगा वन आ जाएगा आपके पास two pi N by sixty करोगे, रेवोल्यूशन पर मिनट में है ना, तो टू पाई एन कितना है आपका हंड्रेड और डिवाइड बाय आप करोगे सिक्सटी, तो इस जीरो से जीरो हटा लेना, टू से इसको कर लेना, टू थ्री या सिक्स कर देना, तो ये आपके पास आ जाएगा टेन पाई बाई थ्री। ये आ गया ten pi by three radian divide by second में आ गया आपके पास। ऐसे ही ओमेगा टू फाइंड आउट कर लें तो ओमेगा टू भी वही करोगे, टू पाई और एन कितना है, नंबर ऑफ रेवोल्यूशन कितने हैं, फोर हंड्रेड है, तो ये फोर हंड्रेड कर दो आप, फोर हंड्रेड डिवाइड बाय सिक्सटी कर देंगे, इससे कैंसिल हो जाएगा, टू से इससे करेंगे टू थ्री या सिक्स हो जाएगा, ठीक है। So it comes out to be forty, forty pi by three, ठीक है। और ये आ गया आपके पास रेडियन डिवाइड बाय सेकंड आ गया। अब टाइम भी आपको सेकंड में रखना है, तो फाइव मिनट है तो इसको सेकंड में बदल लो, फाइव इंटू सिक्सटी हो जाएगा, तो ये थ्री हंड्रेड सेकंड आ जाएगा। अब यहाँ से आप अल्फा जो फाइंड आउट करेंगे इसको माइनस कर लो, ठीक है, omega two minus omega one कर दो, तो देखो पाई दोनों में पाई बाई थ्री बाहर ले लेते हैं अपन, पाई बाई थ्री बाहर ले लोगे तो कितना जाएगा, फोर्टी माइनस टेन आ जाएगा, तो फोर्टी माइनस टेन आ गया, और डिवाइड बाय जो है डिवाइड करोगे आप थ्री हंड्रेड से तो ये थ्री हंड्रेड आ गया आपके पास, है ना। और सॉल्व कर लो तो पाई बाई थ्री तो ये आ गया, और इंटू थ्री हंड्रेड यहाँ पर ये थ्री हंड्रेड है, और forty minus ten, forty minus ten कितना जाएगा, थर्टी हो जाएगा, तो इस थ्री से इस थ्री को कैंसिल करो टेन हो जाएगा, इससे इसको कैंसिल कर लो, तो your answer is pi by thirty radian divide by second square. बोलो आया सॉल्व करना नहीं आया? आ रहा है, pi by thirty radian divide by second square, ठीक है बेटा, क्लियर है, है ना।
हाँ सर।
तो ये तो फर्स्ट एंगुलर एक्सेलरेशन आ गया आपके पास। सेकंड ये कह रहे हैं लीनियर एक्सेलरेशन बताना है सेंटीमीटर अपॉन सेकंड स्क्वायर में। सेकंड जो इसका सेकंड पार्ट है, ये तो अपन ने फर्स्ट के दो पार्ट कर दिए, है ना। तो।
लीनियर एक्सेलरेशन निकाल लो आप। लीनियर एक्सेलरेशन क्या होता है? लीनियर एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है? A is equal to alpha R होता है, ध्यान है आपको? रिलेशन कराया था ना मैंने, तो A is equal to alpha R होता है। तो अल्फा कितना निकाला आपने? अल्फा आपने निकाला है pi by thirty radian per second square, pi by thirty radian per second square निकाला है आपने। और आर कितना दे रखा है आपको? 50 सेंटीमीटर दे रखा है, तो ये 50 सेंटीमीटर हो जाएगा। 50 सेंटीमीटर कर दो, हाँ इसको इससे कैंसिल कर लो, तो five by, five by three pi metre divide by second square, ये आंसर आपके पास सेकंड आ जाएगा।
Five pi by three.
स्टेप समझ में आ रहे नहीं आ रहे आपको ये बताओ, स्टेप समझ में आ रहे हैं? फिर मैं जब नोट्स,
और वो मीटर है सेंटीमीटर है।
हाँ सॉरी सॉरी सेंटीमीटर है, अपन ने 50 सेंटीमीटर था ना, हाँ तो मैं कह रहा हूँ स्टेप समझ में आ रहे हैं ना, किस तरह से सॉल्व कर रहे हैं, हम्म, है ना। फिर आप और प्रैक्टिस करना इनके क्वेश्चंस की और अच्छे से, ठीक है।
हाँ सर।
चलो नेक्स्ट ले लेते हैं हम और। तो ये तो शीट ऑलमोस्ट हमने सॉल्व कर ही लिए है ना, जो भी आप क्वेश्चन बचे एक बार आप उनको लगा लेना, है ना। बाकी ऑलमोस्ट सारी शीट हमने हो ही गई है अपनी। तो ये अच्छा हुआ कि ये शीट भी अपन ने रनिंग क्लास में सॉल्व कर ली। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये अपने पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, calculate the linear acceleration of a particle moving in a circle of radius four, 0.4 meter at the instant when its angular velocity is 2 radian per second and its angular acceleration is 5 radian per second square। ठीक है, ये बताना है आपको। इसमें देखें आप गिवन वैल्यूज आपके पास, linear acceleration of a particle, linear acceleration of a particle find out करनी है हमें, तो लीनियर एक्सेलरेशन फाइंड आउट करनी है, तो यहाँ हम कर देते हैं, ठीक है। रेडियस आपको गिवन है, तो रेडियस कितना गिवन है, 0.4 मीटर, 0.4 मीटर रेडियस है, ठीक है। Instant when its angular velocity, angular velocity मतलब ओमेगा दिया हुआ है आपको, और ओमेगा जो है twice of omega twice of radian per second है, ठीक है। एंड इट्स एंगुलर एक्सेलरेशन मतलब अल्फा, अब अल्फा कितना दिया हुआ है आपको, 5 रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर, है ना। तो देखो इसमें जो टोटल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हमारे पास आएगा, टोटल एक्सेलरेशन जो होगा वो होगा square root of centripetal acceleration का स्क्वायर प्लस टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का स्क्वायर, ठीक है। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन का स्क्वायर प्लस टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का स्क्वायर। अब यहाँ पर जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है उसका फॉर्मूला हमारे पास तो है, तो ओमेगा स्क्वायर आर लगा देते हैं यहाँ पे, है ना। तो ओमेगा इस ओमेगा दे रखा है आपको, टू, टू का स्क्वायर कर दो इंटू आर, आर देखो 0.4 है, तो ये 0.4 कर देते हैं यहाँ पे, तो टू टू ज़ा फोर तो यहाँ से आ जाएगा, 0.4 ये बन जाएगा आपका, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन यानी कि 1.6 है ना। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन जो है 1.6 मीटर अपन सेकंड स्क्वायर आ जाएगा। इसके बाद अपन को निकालना है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, अल्फा आर होता है। अब अल्फा कितना दिया आपको, 5 है ना, और आर यहाँ पर वापस से अपना कितना है, 0.4 है, तो ये 10 कर लेते हैं, फाइव टू ज़ा टेन एंड टू टू ज़ा फोर, तो ये आ जाएगा आपके पास twice of metre upon second square. ये आपके पास आ गया टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। अब टोटल एक्सेलरेशन जो हम निकालेंगे वो क्या आ जाएगा, square root of, square root of 1.6 का स्क्वायर एंड प्लस ये हो जाएगा 2 का स्क्वायर, है ना। तो ये आ गया आपके पास, इसको सॉल्व करना है अपन को। देखो 1.6 और इसका आप करोगे तो 2.6 आएगा, 2.6 मीटर अपॉन सेकेंड। और जो डायरेक्शन निकाली जाती है वो tan theta is equal to आपके पास आती है, परपेंडिकुलर बाय बेस लगाते हैं तो ये आ जाता है centripetal acceleration divide by tangential acceleration, है ना। तो यहाँ से आप टेन थीटा निकाल लो, तो tan theta is equal to centripetal acceleration how much, 1.6, ठीक है, और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जो है आपकी वो है 2, तो टू जीरो पॉइंट एट समथिंग आ जाएगा अपने पास। तो थीटा इज इक्वल टू आ जाएगा टेन इनवर्स 0.8, और इसको आप जब सॉल्व करेंगे टेन इनवर्स 0.8 तो ये दे रखा है आपको 38.40 डिग्री, ठीक है। अच्छा ये जो फॉर्मूला है समझ में आ गया, tan theta is equal to A C divide by A T कैसे करा अपन ने? हाँ देखो, आपने जब non uniform circular motion study करा था ना, तो ये non uniform circular motion है।
नो सर। हाँ।
अब non uniform circular motion में मान लो किसी इंस्टेंट पर, किसी इंस्टेंट पर जो बॉडी है वो यहाँ पर है, इस पॉइंट पर है, किसी भी इंस्टेंट पर, है ना, ये बॉडी जो है यहाँ पर है इस जगह, ये इसका ओ हो जाएगा, ठीक है, और सेंटर हो गया। अब सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन तो कैसी लगेगी, टुवर्ड्स द सेंटर ही हो गई, और टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कैसी लगेगी, टेंजेंट पे लगेगी, ये टेंजेंट पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन बना दी। अगर इसका अपन, अ, ये ट्राइंगल ड्रॉ करें तो ट्राइंगल कुछ इस तरह से हो जाएगा ये, और ये दोनों तो जो है एक दूसरे क्या है, परपेंडिकुलर है, है ना। ये, ये आपका ये सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन हो जाएगा, ये टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हो जाएगा। इसको ट्राइंगल कंप्लीट कर लो, इसको थीटा कर लेते हैं अपन, ठीक है। ये देखो, अ, है ना, इसको अपन लेते हैं। अब ये एक ट्राइंगल बन जाएगा मतलब आपके पास, और ये ट्राइंगल, इस ट्राइंगल से अपन निकाल लेंगे ये जो फॉर्मूला निकाला आपने ए सी डिवाइड बाय ए टी, है ना, आया समझ में?